Good morning students. Protozoan parasites के ऊपर बात कर रहे थे हम। पहले हमने देखा एंटमीबा हिस्टोलिटिका, लीशमानिया, ट्रिपैनोसोमा और जियार्डिया। उसी सीरीज़ में आज हम बात करेंगे trichomonas. Trichomonas भी इस तरह से दिखता है, आप थोड़ा पिक्चर को विजुअलाइज कर लो। Trichomonas भी परजीवी है, ये भी जूफ्लैजिलेट प्रोटोजोन का एग्जाम्पल है। Trichomonas जो होता है वो परजीवी या सहजीवी दोनों रूपों में वर्टिब्रेट्स तथा इनवर्टिब्रेट्स, कशेरुकी और अन्य अकशेरुकियों के अंदर पाया जाता है। जो मनुष्य में trichomonas पाया जाता है उसकी तीन प्रमुख जातियां पाई जाती हैं, trichomonas होमिनिस, trichomonas टेनेक्स और trichomonas वेजिनलिस। वेजिनलिस का डायग्राम है अपने पास, यही आपके सिलेबस में है, इसके ऊपर अपने को ज़्यादा फोकस करना है। Trichomonas जो पहले दो मैंने बताई, होमिनिस और टेनेक्स, ये नॉन पैथोजेनिक है, अर्थात अरोगजनक है। और जो trichomonas वेजिनलिस है ये ही रोगजनक होती है और ये मनुष्य के फीमेल के वेजाइना में या योनि मार्ग में पाया जाता है। जो trichomonas है ये बिल्कुल मनुष्य में पाई जाने वाली जातियों में जो trichomonas वेजिनलिस है वो जेनाइटोट्रैकिया या जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक जिसे बोलते हैं हम हिंदी में जनन मूत्र मार्ग में रोगजनक परजीवी के रूप में रहती है। ये ट्रोफोजॉइट अवस्था में रहती है और मादाओं में जो है फीमेल में नीचे के जितने भी जननांगी मार्ग होते हैं या योनि होती है, जेनाइटल ट्रैक और वेजाइना, तथा नर में ये मूत्र मार्ग यूरेथ्रा जिसे इंग्लिश में बोलते हैं प्रोस्टेट में भी पाया जाता है। जो trichomonas है ये उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों जिसे ट्रॉपिकल एरिया कहते हैं का सामान्य फ्लैजिलेट परजीवी है। ये एक मनुष्य में दूसरे मनुष्य तक ये इंटरकोर्स या मैथुन की क्रिया या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होता है और इन्फेक्शन होता है और इससे होने वाले रोग को ट्राइकोमोनियासिस कहते हैं।
यदि हम इसका सिग्निफिकेंस देखें तो प्रत्येक वर्ष 7.4 मिलियन केसेस जो है वो इसके द्वारा ग्रसित रिपोर्ट किए जाते हैं। और वर्ल्ड वाइड देखें तो 180 मिलियन जो लोग हैं वो इससे ग्रसित होते रहते हैं। और 50 परसेंट में तो कोई लक्षण ही भी नहीं आता है, लेकिन वो कैरियर के रूप में जो है वो पाए जाते हैं। Trichomonas जो वेजिनेलिस है, ये एक ट्रोफोजॉइट अवस्था में वेजाइना, फीमेल की वेजाइना में रहता है, जो मैंने पहले भी बताया है, और प्रोस्टेट और सेमिनल वेसाइकल मेल के अंदर रहता है और यूरेथ्रा में दोनों सेक्सेस के बीच में रहता है। अब हम Trichomonas जो है उसमें यदि उसके लक्षण के ऊपर फोकस करें, ये लक्षण कैसे होते हैं, ये आकारकी कैसे होती है, तो Trichomonas वो आप डायग्राम के ऊपर देखें, केवल ट्रोफोजॉइट अवस्था में ही पाया जाता है। इसकी एक ही अवस्था है, ट्रोफोजॉइट अवस्था। इसके लाइफ साइकिल में ना तो सिस्ट मिलेगी ना कोई पुट्टी, जिसे हिंदी में बोलते हैं पुट्टी अवस्था नहीं पाई जाती है। Trichomonas का जो ट्रोफोजॉइट का शरीर होता है वो डायग्राम में भी दिख रहा है, अंडाकार या नाशपाती के आकार का होता है, जिसे इंग्लिश में पियर शेप्ड बोलते हैं। यदि हम इसके साइज़ के ऊपर बात करें तो इसके शरीर का जो साइज़ है वो 10 से 12 माइक्रोन लंबा है और 7 माइक्रोन चौड़ा होता है। और यदि इस ये बॉडी में जो है बाहर कितने टेम्परेचर पे सरवाइव रह सकता है, 15 सेंटीग्रेड से लेके 48 आवर्स तक ये जिंदा रह सकता है या सरवाइव कर सकता है। Trichomonas जो वेजिनलिस होता है ये एनारोबिक फ्लैजिलेट है और ये एक प्रोटोजोन है, पहले ही हम बात कर चुके हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसका अग्रभाग जो होता है वो हम एनारोबिक होता है। और ये इसका अब हम इसका क्लासिफिकेशन देखें तो ये फाइलम है Protozoa, Parabasilia, order Trichomonadida, family Trichomonadidae, Trichomonas. अब हम आकारिकी के ऊपर बात कर रहे थे, इसके साइज़ के ऊपर बात की। अब हम इसके बाद में <clears throat> trophozoite की स्ट्रक्चर के साथ में अब इसके ऊपर हम इसके स्ट्रक्चर पे देखते हैं। डायग्राम में दिखाती हूँ आपको, आप उसको देखो, आगे लिखा हुआ है इसके बारे में सब कुछ, वो बाद में आप पढ़ सकते हो।
अग्रभाग गोल और चौड़ा होता है, आपको डायग्राम में दिख रहा है, और पश्च भाग बिल्कुल नुकीला होता है। केंद्रक में कई केंद्रिकाएं यानी न्यूक्लियोई होती हैं। अग्रभाग के जो पार्श्व में एक कोशिका मुख आपको दिखाई दे रहा है स्थित होता है, साइटोस्टोम कहते हैं। ब्लिफेरोप्लास्ट के अग्रभाग में तीन से पाँच कशाब निकले रहते हैं, तीन से लेके पाँच तक कशाब निकलते हैं जो फ्री होते हैं। एक मोटा जो कशाब होता है वो ब्लिफेरोप्लास्ट से निकलकर पीछे की ओर पश्च और की ओर बढ़ता है तथा शरीर की पार्श्व में तरंगित झिल्ली, जिसे इंग्लिश में लिखा हुआ है अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन, तरंगित झिल्ली द्वारा शरीर से जुड़ा रहता है। ये कशाब जो होता है पश्च छोर के बाद में बिल्कुल फ्री हो जाता है, दिख रहा है डायग्राम में, फ्री होता है तथा या स्वतंत्र रहता है। तरंगित झिल्ली के आधार सिरे पर एक क्या होती है, छड़ जैसी संरचना होती है जिसे कोस्टा कहते हैं। ये तरंगित झिल्ली को क्या करती है, एक सपोर्ट प्रदान करती है या अवलंब देती है। केंद्रक के जो एकदम समीप ही पैराबेसल बॉडी स्थित होती है। पैराबेसल बॉडी से पीछे की ओर जाता हुआ एक पैराबेसल फाइबर भी पाया जाता है। Trichomonas का शरीर एक शलाका सदृश जो है, एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है जिसको एक्सोस्टाइल से अपना ये सधा रहता है या सपोर्ट रहता है इसको, जो अग्रभाग से शरीर के मध्य से गुजरता हुआ पीछे तक फैला रहता है, जिसे एक्सोस्टाइल कहते हैं और पोस्टीरियर फ्लैजेलम बनाता है। पश्च सिरे पे एक स्पाइन भी निकला रहता है जिसे कहते हैं टेल स्पाइन, जिसे एक्सोस्टाइल भी लिखा हुआ है या पोस्टीरियर फ्लैजेलम के नाम से भी जाना जाता है। अब हम इसको देखें तो ये फ्लैजेलम के द्वारा ही गति करता है, लोकोमोशन, और इसकी गति क्या होती है, रोटेट करता है, घूर्णन करता है और डगमगाता है, जिसे बोलते हैं वॉबलिंग गति करता हुआ लोकोमोशन करता है। और अपना ये भोजन क्या करता है, ये योनि और में परजीवी के रूप में रहता है, तो वहाँ पे जितना म्यूकस होता है उसको, डेब्रिस को अपना आहार बनाता है। और ये अवायुवीय, यदि अब इसका रेस्पिरेशन देखें तो ये अवायुवीय श्वसन करता है।
Trichomonas का लाइफ साइकिल देखें तो ये जो है सरल होता है और binary fission, longitudinal binary fission द्वारा ये जनन करता हुआ है। परंतु जो मल्टीप्लिकेशन के समय केंद्रक का विभाजन जो है तेज गति से होता है और कोशिका द्रव्य इतना तेज गति से विभाजित नहीं होता है, इसलिए जो जनन के समय है बहु केंद्रकीय बॉडी भी देखी जाती है। Trichomonas में हमने पहले भी बात की थी, सिस्ट नहीं पाई जाती और सिस्ट अवस्था या पुटी अवस्था नहीं पाई जाती। ट्रोफोजॉइड जो होते हैं वो सीधे ही एक परपोषी से दूसरे परपोषी में स्थानांतरित होते रहते हैं। Trichomonas वेजिनलिस का संक्रमण जो होता है वो सेक्सुअल इंटरकोर्स के माध्यम से होता है। अन्य जातियों का संक्रमण भी जो है वो स्पर्श और संपर्क के द्वारा ही व्यक्तिशः होता है। पैथोजेनेसिस की बात में करें तो ये जो है Trichomonas वेजिनलिस ये रोगजनक परजीवी होता है तथा इससे होने वाले रोग को हम पहले भी बोला है ट्राइकोमोनियासिस कहते हैं। इसका जो Trichomonas वेजिनलिस है ये परजीवी के संक्रमण की जो तीव्रता होती है वो जितनी भी योनि या मूत्र जनन में पीएच कितनी होती है और जो उसकी कार्यकी स्तर होता है या बैक्टीरिया की आबादी व अन्य कारकों पर निर्भर करती है। और यही सब कुछ मिलकर के क्या करते हैं, ये सब कुछ मिलकर इसको उत्पन्न करने में सहायक करते हैं। परजीवी जो है योनि में जब रहता है तो उस वक्त पी जो सामान्य योनि की जो पीएच होती है वो है 3.8 टू 4.4 पर परजीवित ही रह सकता है। इससे अधिक पीएच होने पर ये वृद्धि के लिए इसकी पीएच यदि अधिक हो जाए, एसिडिक और सॉरी 5.5 से 6 हो जाए तो ये वृद्धि के लिए इसके लिए बहुत अच्छा होता है वो। और ये अपना भोजन किसको स्क्वैमस एपिथेलियम को है ये के साथ चिपकता है। प्रोटीन लिक्विड और प्रोटीएज के द्वारा ये अपने आप को चिपकाए रखता है। लैक्टिक एसिड और एसिडिक एसिड जो है वो वेजाइनल पीएच लो पे होते हैं, साइटोटॉक्सिस होते हैं वह एपिथेलियल सेल के लिए और पैथोलॉजी क्रिएट करते हैं, जिससे क्या होती है चिकन लाइक एपिथेलियम हो जाती है और वहाँ पे स्वेलिंग भी हो जाती है। यही मोस्ट करेक्टिव इसका फीचर होता है। जो मादाओं में संक्रमण होता है वो योनि में और सर्विक्स तक ही सीमित रहता है, लेकिन यूट्रस में नहीं पहुंचता है। और इसका इंक्यूबेशन पीरियड रहता है पाँच से अट्ठाईस दिन।
इसमें क्या होती है, म्यूकोजा की जो लेयर होती है वेजाइना में संक्रमण जहाँ पे होता है वहाँ की म्यूकोजल लेयर जो होती है वो दुर्बल हो जाती है और टूटने लग जाती है अपने आप ही। और इसमें योनि में से वेजाइना से एक पीला और क्रीमी रंग का सिक्रीशन निकलना प्रारंभ हो जाता है। और इसमें जो वल्वुलर प्रोटिस या कुंड भाग होता है, भग होता है, उसमें जलन भी पाई जाती है और वहाँ स्वेलिंग भी रहती है। नर में जो होता है, मेल में trichomonas का जो इन्फेक्शन होता है वो प्रोस्टेट, सेमिनल वेसाइकल और यूरेथ्रा में होता है। मेल में ये जो है ये सिम्टोमेटिक होता है और यूरेथ्रिटिस या एपिडिडमस या प्रोस्टेटिस के लक्षण भी उत्पन्न करता है। येलो और ग्रीन फाउल स्मेलिंग होती है और यूरिनेशन या बाथ यूरिन करने के दौरान, बाथरूम के दौरान इसमें पेनफुल भी होता है, जिसे डिसूरिया या डिसपेरिनिया कहते हैं। कई बार ये इतना हेमरेजेस भी होने लग जाते हैं और ये बहुत सारी स्ट्रॉबेरी सर्विक्स भी हो जाता है। लैब लैब में यदि हम इसको डिटेक्ट करें तो वेजाइनल का डिस्चार्ज देख करके डिटेक्ट किया जा सकता है trichomonas है, वहाँ का कल्चर लेके माइक्रोस्कोप में देख करके डायग्नोस किया जा सकता है कि ये trichomonas है। एंटीजन डिटेक्शन सीरोलॉजी के द्वारा भी कर सकते हैं और भी बड़े टेस्ट हैं पीसीआर एटसेट्रा, उसके द्वारा भी लैब में डायग्नोस किया जाता है। ट्रीटमेंट में इसका सिंगल डोज तो वही है मेट्रोनिडाजोल दो ग्राम दो ए, एक बार में और 500 मिलीग्राम टीडीएस दो सात दिन के लिए। और साथ के साथ में मेल सेक्सुअल पार्टनर को भी ट्रीट करो। और इसके अलावा इसकी टिनिडाजोल भी अल्टरनेटिव ड्रग है। और इसकी यदि प्रोग्नोसिस को पहचान लो तो इसकी रिकवरी हंड्रेड परसेंट होती है, ऐसा नहीं है ये ट्रीट ट्रीटेबल पैथोजन है। प्रिवेंशन क्या है इसका? पर्सनल हमेशा हाइजीन रखनी चाहिए, ये अक्सर गांव की लेडीज़ में बहुत होता है। बैरियर जो है वो प्रिकॉशन रखना चाहिए। जब हुआ हो आप फीमेल में तो वो या पार्टनर इन्फेक्टेड हो तो सेक्सुअल कांटेक्ट नहीं रखना चाहिए। और ट्रीटमेंट और केसेस मेल और फीमेल का डिटेक्ट करके उनको ट्रीट करना चाहिए। इसकी अभी तक कोई वैक्सीन भी नहीं है। तो इस तरह से trichomonas के ऊपर हमने आज बात की। Trichomonas वेजिनलिस प्रोटोजोन पैरासाइट है वेजाइना का। इसी तरह आज अब हमारा यूनिट फर्स्ट में सारे ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गए हैं। Thank you.